Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब कोई पर्सन ना हमें इग्नोर कर रहा होता है तो वो हमारे बारे में क्या सोच रहा होता है। जब कोई भी इंसान हमें इग्नोर करता है ना तो वो एक ऐसी फीलिंग होती है जो खुद ब खुद हमें अपने भीतर से ना समझ में आने लग जाती है। ये फीलिंग ना ज़रूरी नहीं है कि कोई हमें जब बताएगा कि हम आपको इग्नोर कर रहे हैं तभी हमें समझ में आएगी, क्योंकि ये चीज़ ना हमें खुद ब खुद अपने भीतर से बहुत ही पहले समझ में आने लग जाती है। और ये इग्नोर करने वाली चीज़ ना दो तरीके से काम करती है। सबसे पहला तरीका ये होता है कि जब हम अपनी लाइफ में नेगेटिविटी को इग्नोर करते हैं उस समय ना हमें नेगेटिविटी से कुछ चाहिए नहीं होता है, तब हम उसे इग्नोर करते हैं। और दूसरा रीज़न ये होता है ना किसी को इग्नोर करना कि हमें बदले में ना उस इंसान से कुछ चाहिए होता है। जब हम अपनी किसी भी चीज़ को दूसरे इंसान से निकलवाना चाहते हैं या उस इंसान की पावर को लेना चाहते हैं ना, तब हम ये इग्नोर करने वाली चीज़ का इस्तेमाल करने लग जाते हैं। और ये लोग वो लोग होते हैं ना जो अपने आप को आपसे नीचा समझते हैं, आपसे कमज़ोर समझते हैं, तो ऐसे लोग इस इग्नोर करने वाली प्रैक्टिस का इस्तेमाल करने लग जाते हैं। और आज के इस वीडियो में ना मैं आपके साथ कुछ ऐसे पॉइंट शेयर करूंगी जिसके बाद आपको ये समझ में आएगा कि आपका स्पेसिफिक पर्सन आपको आखिर क्यों इग्नोर कर रहा है। तो सबसे पहला पॉइंट, जब कोई इंसान हमें इग्नोर कर रहा होता है ना तो हम अपने भीतर सबसे पहले इस फीलिंग को फील करने लग जाते हैं ना कि हम शायद उसे वो नहीं दे पा रहे जो वो अगला पर्सन चाहता है, इसीलिए उस पर्सन ने हमें इग्नोर करना शुरू कर दिया। अभी तक तो हमारी रिलेशनशिप बहुत अच्छी तरह चल रही, बट सडनली वो इंसान इग्नोर इसलिए कर रहा है क्योंकि मैं उसे वो स्पेशल वाली फीलिंग फील नहीं करा रही हूँ। और जैसे ही ये वाली चीज़ हम अपने भीतर फील करने लग जाते हैं ना, और बस यहीं पे हमारा पॉइंट नंबर वन आ जाता है कि आप उसकी अब इस समय ना हर बात मानने लग जाओगे। जब ये वाली फीलिंग ना आपके मन के अंदर आ जाती है ना कि मुझे कुछ स्पेशल इसके लिए करना है, उसी समय आप ये भूल जाते हो कि क्या चीज़ें सही है क्या चीज़ें गलत है। आप उस समय ना उस इंसान की हर बात को मानने के लिए ना तैयार हो जाते हो। और दूसरा पॉइंट, वो इंसान आपसे हमेशा के लिए दूर ना हो जाए ना, इसीलिए आप वही करोगे जो उस इंसान को पसंद है। आप ये भूल जाओगे कि आपकी पसंद भी यहाँ पे एग्जिस्ट करती है, आप बस उसी के पसंद पे ज़्यादा फोकस करने लग जाओगे। और जब हम किसी इंसान पे बहुत ज़्यादा फोकस करने लग जाते हैं ना, अपने आप को भूल जाते हैं ना, तो उस समय हम अपनी पावर को पूरी तरह ना खो देते हैं। और तीसरा पॉइंट, जब ये वाली सिचुएशन ना आपके रिलेशनशिप में चल रही है तो आप ये भूल जाओ कि कभी भी वो पर्सन आपको खुद से कॉल या टेक्स्ट करेगा। आप ही को हमेशा से उसे कॉल और टेक्स्ट करके ये पूछना पड़ेगा कि आप कैसे हो, आप क्या कर रहे हो और आपका दिन कैसा गया, क्योंकि यहाँ पे ना एक्स्ट्रा एफर्ट्स डालने वाली जिम्मेदारी सिर्फ आपकी हो जाती है। वो पर्सन पूरी तरह अपनी जिम्मेदारी से आज़ाद हो जाता है, वो अपने हिस्से की जो चीज़ें हैं ना वो भी आपके सिर डाल देता है। वो सारा काम ना आपसे निकलवाना चाहता है, क्योंकि वही उसका प्लान है कि आपको इग्नोर करके वो सब कुछ अपने हिस्से का भी काम ना आपसे करवा ले। और पॉइंट नंबर फोर्थ, गलती आपकी हो या ना हो, कोई भी मिस्टेक आपने की हो या ना की हो, पर आपको हमेशा सॉरी बोल के इस रिलेशनशिप को वापस से शुरू करना ना आपकी ज़िम्मेदारी हो जाती है। आप ही को हमेशा अपने एफर्ट्स को डाल के इस रिलेशनशिप को ठीक करना पड़ेगा। सारी की सारी ज़िम्मेदारी सिर्फ आपकी हो जाती है, क्योंकि ये इग्नोर करने वाली चीज़ सिर्फ इसलिए की जाती है ना क्योंकि वहाँ से आपको कुछ दिया नहीं जाएगा, आपके पास जो कुछ भी है वो आपसे छीन लिया जाएगा। और ये सारी चीज़ें इस तरह से छीनी जाती है ना कि एक दिन ऐसा आ जाता है कि आपका सुख, चैन और नींद भी आपकी छीन ली जाती है, आपकी सारी की सारी पावर ले ली जाती है। तो याद रखिए, जब कोई भी इंसान आपको इग्नोर कर रहा है ना तो आपको उसके पीछे भागने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ना जैसे ही आप उसके पीछे भागना शुरू कर दोगे ना तो आपको ये सारी चीज़ें उसके लिए डन करनी पड़ेगी और ये सारी चीज़ें वो इंसान आपसे इंटेंशनली करवाना चाहता है। वो चाहता है कि ये सारी चीज़ें आप उसके लिए करो। अब रिलेशनशिप में उसकी हिस्सेदारी कुछ नहीं रह गई, सब कुछ आपके हिस्से आ गया। पर जब आप चाहते हो ना कि ये चीज़ें दोनों तरफ से हो तो अब आपको चुपचाप होकर बैठना है, आपको उस टाइम का वेट करना है जहां पे वो पर्सन पूरी तरह अपनी मर्जी से आपके पास वापस लौट कर आए। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.